ओके बच्चों, अब हम शुरू करेंगे वाक्य नंबर फिफ्टीन तो पढ़ो आप, Akash what did you pay for this book said Gagan. इसमें मैंने चेंज करवाई है, लेकिन वापस में करवा दूँ। ये जो इन्वर्टेड कोमा है ना, वो आकाश के बाद कर देना है, बराबर। इसमें पेम्पलेट में आकाश के बाद इन्वर्टेड कोमा कर देना है, बराबर। तो आकाश हो गया सुनने वाला। और ये है डबल एच प्रश्नार्थ। और डबल एच प्रश्नार्थ मतलब आप आप आप, आप कैसे समझ पाओगे? तो जिस प्रश्नार्थ वाक्य की शुरुआत what, who, why, when, where और हाउ, हाउ मेनी और हाउ मच, ओके, इस प्रकार के शब्द से शुरू होते हुए वाक्य को डब्ल्यू एच प्रश्नार्थ वाक्य कहा जाता है, बराबर। तो आप याद रखना, इसमें संयोजक इफ आएगा नहीं, और दूसरी बात इसमें सब्जेक्ट आएगा तीसरे स्थान पर। अब देखो, व्हाट डिड यू, व्हाट यानी पहला, डिड यानी दूसरा और यू यानी तीसरा। ओके, लेट्स स्टार्ट. બોલનાર ગગન, રિપોર્ટિંગ વર્બ આસ્કડ, સાંભળનાર આકાશ, ઇફ आएगा नहीं, बराबर। अब आपको इफ के बदले, इफ के बदले आप लिख दो डबल एच शब्द जो भी हो, इस इफ के बदले आप आपने लिखा व्हाट, ये हो गया। उसके बाद आप सब्जेक्ट पकड़ो, तो सब्जेक्ट है यू, मैंने आपको बताया तीसरे स्थान पर है, बराबर। तो यू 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 और कोना मुजफ्फर है, सांभलनार मुजब, सांभलनार नर जाति है, बराबर। तो वर्ड के बाद आया ही, तो यू का हुआ ही। अब वाक्य में बराबर आप गौर करो, डिड पे, तो डिड प्लस वी वन, एक बराबर बात आप याद रख देना बेटा कि जिस वाक्य में डू, डज और डिड आए उस वाक्य में हमेशा वी वन ही आता है, बराबर। तो आप टेबल टू याद करो, टेबल टू में मैंने आपको सिखाया डिड प्लस वी वन, उसका होता है had plus V three. Okay, तो फरीवार Gagan asked Akash what, you का हुआ ही, बराबर, डिड का हुआ हैड और पे का हुआ paid. Did plus V one, उसका हुआ हैड प्लस वी थ्री, बराबर। फॉर का फॉर ही रहेगा, दिस का हुआ दैट और बुक का हुआ बुक। ओके, रेडी। आगे Rahul said to Virendra did you check your bag, बराबर। तो ये है ना, आप देखो ये सादा प्रश्नार्थ वाक्य है क्योंकि इसकी शुरुआत डिड से हुई है, कोई डबल एच शब्द से नहीं हुई है। ओके, तो बोलना राहुल, रिपोर्टिंग व भास्कर, सांभलनार वीरेंद्र और संयोजक आया इफ. ओके, अब इसमें सब्जेक्ट आपको मालूम है दूसरे स्थान पर है, बराबर। तो सब्जेक्ट है यू, यू यू और सांभलनार मुजफ्फर है, सांभलनार है नर जाति वीरेंद्र। ओके, इसके कारण यू का हुआ ही। अब पहले से चालू करो, डिड चेक, आपने देखा ना डिड और चेक, तो डिड का होगा हैड और चेक का वी थ्री होगा चेक्ड। वापिस वही नियम रिपीट आया, did plus V one had plus V three. Okay, तो डिड का हुआ हैड और चेक का वी थ्री चेक्ड। यू उसके बाद योर है, तो गिनो you you your, you your કોના મુજબ ફરે? સાંભળનાર। और સાંભળનાર कौन है? वीरेंद्र, नर जाति है, तो नर जाति की लाइन तीन, अ, तीन स्थान तक खींचो, ही, हिम और हिज। इस, उस हिसाब से योर का हुआ हिज और बैग का बैग। मैं पूरा आंसर एक बार रिपीट करता हूँ। Rahul asked Virendra if he had he had checked his bag. Okay, अब वाक्य number seventy. Jayasuriya said to Atapattu, Atapattu not Patu Patu. Okay, Jayasuriya said to Atapattu when did you finish fifty. बराबर, ये दोनों श्रीलंका, श्रीलंका प्लेयर है और वहाँ पे इस, इस प्रकार के थोड़े नाम बहुत ऐसे होते हैं। ओके, चलो अब जवाब में देखें। બોલનાર જયસૂર્યા, रिपोर्टिंग ऑफ आस्क्ड, સાંભળનાર अटापट्टू, इसमें इफ आएगा नहीं क्योंकि ये डबल ए प्रश्नार्थ वाक्य है, वाक्य की शुरुआत वेन से हुई है तो इफ के बदले आ गया वेन, ऐसा आप समझ लो। ओके, अब सब्जेक्ट है यू, इसमें मैंने आपको बताया ना तीसरे स्थान पर है when did you, तो सब्जेक्ट है यू। यू का, अ, સાંભળનાર મુજબ अटापट्टू नर जाती है तो यू का हुआ ही। वापिस याद करो, डिड का हुआ had, did plus V one, did का हुआ हैड और फिनिश का वी थ्री फिनिश्ड, फिफ्टी का फिफ्टी। ओके, बराबर। तो पूरा जवाब मैं आप, आपको वापस एक बार दोहराता हूँ। Jayasuriya asked Atapattu when, you का ही, डिड का हैड, फिनिश का वी थ्री फिनिश्ड, फिफ्टी का फिफ्टी। ओके बच्चों, रेडी? मैं वापस एक बार आपको याद दिला दूँ कि आपको कोई भी ग्रामेटिकल, अ, क्वेश्चन हो या मैं दूसरा कोई टॉपिक, अ, दसवीं बारहवीं स्टूडेंट्स को मैं आपको सॉल्व करने को दूँ और कोई भी प्रॉब्लम हो, बराबर, तो आपके पैम्पलेट में मेरा नंबर दिया गया है, बराबर, पैम्पलेट के नीचे नंबर दिया गया है, बराबर, वो आपके हेल्प के लिए आप कभी भी मुझे कॉल करके आपकी क्वेरी सॉल्व करवा सकते हो, बराबर। तो, अ, आप ऐसे घबराना मत, कोई भी क्वेश्चन हो यू कैन आस्क मी, ये हेल्पलाइन, अ, नंबर आपके लिए ही है। ओके, चलो उसके बाद वाक्य नंबर अठारह और हमारा लास्ट वाला वाक्य। Imran said why should you remain absent today, Tanni. तो इसमें बोलनार इमरान है और सांभलनार तन्नी है, जो लास्ट में नाम दिया है। ओके, चलो बोलनार इमरान, रिपोर्टिंग वर्ब आस्क्ड, सांभलनार तन्नी, ये डबल ए प्रश्नार्थ वाक्य है इसलिए इफ आएगा नहीं, तो क्या आया वाई, बराबर। इसमें सब्जेक्ट तीसरे स्थान पर है, वाई यानी पहला, शुड यानी दूसरा और यू यानी तीसरा, बराबर। तो यू यू और सांभलनार मुजफ्फर है, तो वाई इस पैम्पलेट में थोड़ी प्रिंट मिस्टेक है, वाई के बाद ही आपको शी लिखना है, तो जवाब इस प्रकार बनेगा, Imran asked Tanni why she, subject को आगे लेना है, यू का हुआ she, should का शुड ही रहेगा, एब्सेंट का रिमेन का रिमेन ही रहेगा, एब्सेंट का एब्सेंट, टुडे का दैट डे। ओके, रिमेन है ना, रिमेन का रिमाइंडर नहीं होगा क्योंकि शैल का शुड हो चुका है। बराबर बच्चों, I repeat the answer again, इस प्रकार से आंसर आपका बनेगा, Imran asked Tanni why she should remain absent today का दैट डे. बच्चों यहाँ पे आप लोगों के एटीन सेंटेंस पूरे होते हैं, बराबर। आगे की जानकारी नेक्स्ट वीडियो में।